motivational SUVICHAR में आपका स्वागत है दोस्तों। आज हम Students के लिए फिर से कुछ नए motivational SUVICHAR लेकर आए हैं, उन Students के लिए जो मेहनत कर कर के हार चुके हैं और निराश होकर घर पर बैठ गए हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी ऐसे ही एक स्टूडेंट या एक कार्यकर्ता हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर सुनें ताकि आप मोटिवेट हो सकें और दोबारा से मेहनत कर सकें और सफलता प्राप्त कर सकें। जब तक इंसान अपने आप से ना हार जाए तब तक उसे कोई नहीं हरा सकता। कठिन समय में समझदार व्यक्ति रास्ता खोजता है और कायर बहाना। हर इंसान को नमक की तरह होना चाहिए जो भोजन में रहता है मगर दिखाई नहीं देता, और अगर ना हो तो उसकी कमी बहुत महसूस होती है। तो दोस्तों, ऐसे ही आपको बनना है, आपको भी नमक की तरह बनना है। अगर आपको ये सुविचार अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने सभी मित्रों को। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जो व्यक्ति परेशानियों से दूर भागता है वह कभी सफल नहीं हो सकता। परेशानियों से लड़कर ही सफलता प्राप्त की जा सकती है। जीवन में सफलता का महत्व उसी को पता होता है जिसने असफलता का स्वाद चखा हो। विश्वास वह शक्ति है जिससे उजड़ी हुई दुनिया में प्रकाश लाया जा सकता है। जो आसानी से मिल जाता है वो हमेशा तक नहीं रहता, जो हमेशा तक रहता है वो आसानी से नहीं मिला करता। मेहनत सफलता का उत्तम मंत्र है। धैर्य वह शक्ति है जिससे सफलता प्राप्त की जा सकती है। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आलसी व्यक्ति कभी सफल नहीं हो सकता। हारना सबसे बुरी विफलता नहीं है, कोशिश ना करना सबसे बुरी विफलता है। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। कोशिश आखिरी सांस तक करनी चाहिए। या तो लक्ष्य हासिल होता है या तो अनुभव, चीज़ें दोनों ही अच्छी होती हैं। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। एक बार अकबर ने बीरबल से कुछ ऐसा लिखने को कहा जिसे खुशी में पढ़ो तो गम और गम में पढ़ो तो खुशी हो। तब बीरबल ने लिखा, ये वक्त भी गुजर जाएगा। हौसले बुलंद कर रास्तों पर चल दे, तुझे तेरा मुकाम मिल जाएगा। बढ़कर आगे अकेला तू पहल करके देख, तुझे काफिला खुद बन जाएगा।
अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह जलना सीखो। शेर छलांग मारने के लिए एक कदम पीछे लेता है, इसीलिए जब ज़िंदगी पीछे धकेलती है तो कमर कस लें, ज़िंदगी आपको एक ऊंची छलांग देने के लिए तैयार है। नादान इंसान ही ज़िंदगी का आनंद लेता है, ज़्यादा होशियार तो हमेशा उलझता ही रहता है। तो दोस्तों, कैसे लगे हमारे मोटिवेशनल सुविचार? अगर आप थोड़े से भी मोटिवेट हुए हैं तो इसे दो बार, चार बार, दस बार सुने ताकि आप पूरी तरह से मोटिवेट हो जाएं और फिर से अपने काम में लग जाएं, फिर से पढ़ाई करने लग जाएं और सफलता आपके कदमों को चूम ले। जय श्री राम दोस्तों।